Good morning dear students, class ninth. बेटा, आज हम फोर्थ चैप्टर करेंगे माखन लाल चतुर्वेदी। पहले सबसे पहले क्या करेंगे, हम कवि का परिचय पढ़ेंगे, उसके बाद उसकी कविता करेंगे कैदी और कोकिला। पहले कवि का परिचय। गांधीवादी विचार विचारधारा से गहरे प्रभावित श्री माखनलाल चतुर्वेदी देश की स्वतंत्रता से पहले युवा वर्ग में संघर्ष और बलिदान की भावना भरने में समर्थ कवि और प्रखर पत्रकार थे। क्या थे बेटे ये बेटा गांधीवादी विचारधारा से प्रभावित थे। माखनलाल चतुर्वेदी थे वो देश की स्वतंत्रता, देश की आज़ादी से पहले, देश की आज़ादी से पहले युवा वर्ग में जो, जो मतलब कि यंग वर्ग था उसमें संघर्ष और बलिदान की भावना भरने, उन्होंने उन उन लड़कों में संघर्ष और बलिदान की भावना भरने में समर्थ कवि थे और प्रखर पत्रकार थे। इनका जन्म मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में बवाई गांव में सन अठारह सौ ईस्वी में हुआ था। इनका बचपन आर्थिक अभावों में बीता था। जीवन के संघर्षों में इनकी पत्नी को टीबी का शिकार बना दिया गया था। इन्हें केवल 16 वर्ष की अवस्था में ही शिक्षक बनना पड़ा था। बाद में इन्होंने अध्यापन का कार्य छोड़कर प्रभा नामक पत्रिका का संपादन बार संभाल लिया था। कौन सा बेटा इन्होंने पत्रिका कौन सी चलाई थी? प्रभा। इन्होंने करमवीर और प्रताप पत्रिकाओं का भी संपादन किया था। एक तो प्रभा का किया था पत्रिका, इसके अलावा करमवीर और प्रताप। करमवीर में राष्ट्रीय भावनाएं भरी रहती थी। सन उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में इनका देहांत हो गया। इनका देहांत कब हुआ? उन्नीस सौ अड़सठ। श्री चतुर्वेदी की प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं? हिम कीटनी, साहित्य देवता, हिम तरंगिणी, बेनु लो गूंजे दरा, माता, जुगचरण, मरण जवार, बिजली काजर आज रही आदि। इनकी संपूर्ण रचनाएं माखनलाल चतुर्वेदी। इनकी रचनाओं में अंग्रेजी राज्य के प्रति विद्रोह का भाव मुखरित हुआ है। चाहे इनका जीवन छायावादी युग में विकसित हुआ था, पर इनका काव्य छायावाद से अलग ही रहा। इनके काव्य में राष्ट्रीय और सांस्कृतिक भावों की प्रमुखता है। जो इनके काव्य थे बेटा, उनमें राष्ट्रीय और सांस्कृतिक भावों की प्रमुखता है। इनमें स्वतंत्रता की चेतना के साथ देश के लिए त्याग और बलिदान की भावना प्रमुख है। इसलिए इन्हें एक भारतीय आत्मा भी कहा जाता है।
इनको भारतीय आत्मा क्यों कहा जाता है? क्योंकि इनको आज़ादी की चेतना के साथ देश के लिए त्याग और बलिदान की भावना भी थी। इनमें त्याग और बलिदान की भावना भी थी। पुष्प की अभिलाषा नामक कविता के माध्यम से इन्होंने राष्ट्र के प्रति त्याग और बलिदान की भावना को अभिव्यक्त किया है। बेटा ये क्वेश्चन बन सकता है कि माखनलाल चतुर्वेदी ने किस कविता के जरिए राष्ट्र के प्रति त्याग और बलिदान की भावना को अभिव्यक्त किया है? पुष्प की अभिलाषा। मुझे तोड़ लेना बनमाली, उस पथ पर देना तुम फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने, जिस पथ जावे वीर अनेक। श्री चतुर्वेदी स्वाधीनता आंदोलन के दौरान अनेक बार जेल गए थे। इन्होंने प्रेम, भक्तिभाव और प्रकृति संबंधी काव्य की रचना भी की थी। वे कष्टों को जीवन में आने वाला आवश्यक हिस्सा मानते थे। वो वो मानते थे कि जीवन में कष्टों का आना भी जरूरी है। वे नवयुवकों को संकटों से जुड़ने की प्रेरणा देते थे और इसे ही सच्चा सौंदर्य मानते थे। वे देश के नवयुवकों को मातृभूमि की पूजा के लिए स्वयं को अर्पित करने के लिए प्रेरित करते थे। इन्होंने अपने काव्य की रचना बड़ी बोली में की। ये कविता में शिल्प की अपेक्षा भावों को महत्व देते थे। इन्होंने परंपरागत छंद योजना की थी। इन्होंने कविता में उर्दू और फारसी शब्दावली का प्रयोग।